बोलने का अधिकार है इसमें हमें कोई आपती नहीं है वो बोल सकते हैं अपनी बात रख सकते हैं अगर वो कहते हैं कि शामाप्रसाद मुकर्जी जी ने 370 लाया तो वो रेफरेंस ने कहां से वो ड्रॉब कर रहे हैं कहां से बोल रहे हैं कौंसिडेंट एसम्बली में कब स्यमाप्रसाद इसे ने कहा इस तरह से बेपन्याद बाते यहां नहीं हो सकती है अज्डिकर अगर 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 आप क्या वो क्यावक्वट बें शामिल नहीं ते जा और ।वे साब रहा हैं अगर आपको बोलने का पुरा दिकार है लेकिन इस संसत से जो बात हम के रहे हैं पूरा देश सुन रहा है बोलते समय किस reference में किसी आरो प्रत्यार और जब तक नहीं हो फिट दियम कानुन की किताब से चलेंगे तो सदन चलेगा नहीं तो तथियों के आधार पर हो कोई reference हो कोई बात हो इस सदन को ऐसा नहीं बोले कि है कि अपन कोई तर्क नहीं कोई तथय नहीं कोई संधर्प नहीं और अपने की सिर्फ पर अर्ण प्रत्यारर्ब लगाएं इसके लिए सद्रन का उप्योग नहीं होना चीह से निकालूहं लेकिन बोलकотриंटा कि बीच में चल जाए यह मैं कभी उचित नहीं मान था, इसलिए बोलतें समय मान रख्षि उनके पास, जब भी तथे और प्रमाण हो तो निश्चित उसे बोले, मान रख्षि जीए, उनको मान रख्षि जीए, इसलिए नहीं कहना चाहताा, बच इतना ही, आपके माद्धिम से अपछा करता हूँ मानि रख्षि से, जिन्हो कोई रिफरेंस आपके पास होगा तो रिफरेंस की लिए इस सबन में चर्चा करें तो ज़्यादा उचित होगा इतना ही कहाना यह दिन नहीं है इसका रिफरेंस नहीं है तो आपको सबन से शमा मांगनी चाहिए यही मैं जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब सभीकर साथ मैंने यह नहीं कभी यह नहीं कहा कि उनूने लाया रिजलिशन लेकिन यह यह चाहिए एक मानेश पर शुप्राइब आप आप बिलाशा के निकाली लेकिन मेरा यह नहीं कहना था कि उन्होंने इंट्रूश किया उन्होंने इंट्रूश किया बात यह है कि क्या सर्वस आमध इजे तीन सब साथ नहीं हुआ कि कैबिनेट के सदस्ते सामा प्रसाद मुकर जी मैं पर्ष करता चाना करना चाहता हूं सदन के रेकॉर्ड के लिए कि वो कबिनेट किसी एक पाटी की चुनी वी कैबिनेट नहीं थी सर्वदलिय कैबिनेट थी और कॉंसिटेंट एसमली में जो प्रस्ताव गए हैं वो कैबिनेट के थू नहीं गए हैं कॉंसिटेंट एसमली ने स्वता ही चर्चा करकर सम्विदान को लिखने का काम किया है सम्विदान बनने के बाद है हुआ कि कोई भी प्रस्ताव जो जाएगा कानून बनने के लिए वो कैबिनेट के थू जाएगा वो कैबिनेट को अधिकार सम्विदान सभाने जो सम्विदान बनाया उसने दिया है इसलिए जब कैबिनेट के अंदर सामा प्रसाद मुकर जी थे इड़ जन मीन कि नो ने 370 का समर्थन किया है और रेकोर्ड क्लियर होना चाहिए सब इस सदन पर इस तरह की बाते रेकोर्ड पर भी नहीं रहें सब्सक्राइब करें अभी यह कह रहा है कि हो मिनिस्टर ने कार्ट की कैबिनेट से आए मैंने कभी नहीं कहा कैबिनेट से आए उस वक्त सम्विधान सभा में जो कानून बनने जाता था वो कैबिनेट से होकर नहीं जाता था कैबिनेट में होकर कानून बनने के लिए जाने का सिल्सिला सम्विधान बनने के बाद देश की कैबिनेट को मिला है उस वक्त स्वत्त ही सम्विदान जबा अपनी चर्चा करकर सम्विदान को घड़ रही थी बना रही इसलिए स्यामाप्रसाद मुकर्दी कैबिनेट के सदस्यत है इट डर्जन में कि उन्हें 370 को समर्थन किया हमने का कि सर्विस समती से महावी त्यागी साथ ने लिए वो लिए श्रीफ भसत मुखानी ने अबजेक्शन किया और स्वामिया एंगर साब ने सब को संतोष किया कि नहीं यह हित्म है और यह भी कहा कि यह अगर आप उनका भयान देखेंगे तो यह नहीं टेंपरी है नहीं ट्रंसिशनल है और यह बंदा हुआ है श्रीफ भी के कुनाली कुट्टी जी और यह अज़िए अज़िए